मोदा तालुका में किसान रभी और खरी की फसल लेते हैं। इस फसल को पेज डेम से आने वाली पानी से सिचाई की जाती है, पिछले कई सालों से कम बारिश होने से और किसानों के हिस्से का पानी अन्य इंडिस्ट्रीज को देने के कारण किसानों की फसल को परियाप्त मात्रा में पानी ना मिलने के कारण कई किसानों ने अपने खेतों एक वेवे और बोरिंग बनाये मोटर पंप लगाएं हैं बचीत धान और इतार रब्बी चे पीक गेतली जातात। या भागा मदे पेश धरना चा पान्या पासुन सिंचन केला जाता। परन्तु मागिल काई वर्ष अभर्षा मदे पाउसा ची अनीमित्ता। पेज़ धरना में पान्याच संचेन होत नहीं, त्या मुझे शेत्करायां च्या रभी पिकाला, और काई प्रहमा में खरी पिकाला सुध्धा पाईजे त्या प्रहमा ने सिंचन करता यतने तर तालुग्या मदे बराश्या लोकान आपले शेता मदे कूप नली का, काईट का नी वीहरी खोदलेले, और त्या वीहरी वर तैननी मोटार पंपाच्या दावारे शेतिला सिंचन के लगाते मौदा से BCN News के लेसंजे गिरडे की रिपोर्ट मौदा से BCN News